हेलो नमस्कार दोस्तों तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ HP set Hindi answer की और मैंने पार्ट वन की आंसर की अपलोड कर दी गई है और आप उन्हें देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो ब्राह्मण के संपादक थे। तो फ्रेंड्स इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी प्रताप नारायण मिश्र। अगला क्वेश्चन देखते हैं सेकंड, अंबेडकर दर्शन में मिलता है। तो इसका ऑप्शन रहेगा पहला मनुवाद का विरोध, बी वर्ग संघर्ष, सी हृदय परिवर्तन और डी सर्वहारा। तो इसका जो सही आंसर वो है ऑप्शन ए मनुवाद का विरोध। अगला क्वेश्चन देखते हैं तीसरा, वर्ड्सवर्थ थे। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए स्वच्छतावादी। अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्थ। फ्रेंड इसका आंसर थोड़ा डॉट में है, अगर आपको आता है तो आप फोर लिख के आंसर बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं फाइव, अंधा युग में प्रतिहिंसा का प्रतीक पात्र है। तो यहाँ पे option Duryodhan, B option Gandhari, C option Yuyutsu और डी ऑप्शन अश्वत्थामा। तो इसका जो सही आंसर है वो रहेगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं सिक्स, तुलसीदास ने रामचरित मानस के अंत में जिस मानस रामायण को मानस रूप में भाषाबद्ध करने के बाद ही की है उसका रचनाकार बताया है। तो इसका ऑप्शन जो सही आंसर है वो रहेगा ऑप्शन सी भगवान शिव को। अगला क्वेश्चन देखते हैं आठवां, नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध में भीतर की ओर देखने की बात के संदर्भ में किस महापुरुष की ओर संकेत है? तो इसका option Rabindranath Tagore, Leo Tolstoy, Mahatma Gandhi, Khan Abdul Ghaffar. तो जो इसका सही आंसर है वो रहेगा महात्मा गांधी, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं नौवां, तो डॉक्टर तुलसीराम में मुर्दहिया के प्रकाशन का श्रेय किस पत्रिका का संपादक को दिया है? तो इसका जो ऑप्शन है ऑप्शन हंस के, कथाक्रम के, तद्भव के, वागर्थ के। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन सी तद्भव के। अगला क्वेश्चन देखते हैं तीस, इलियट के अनुसार परंपरा है। तो ऑप्शन अतीत का साक्षात्कार, बी अतीत का घटना, अतीत का उन्माष और डी अतीत की कहानी। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन सी अतीत का उत्माश। अगला क्वेश्चन देखते हैं बारह, काव्य परिभाषा की दृष्टि से कौन सा युग्म गलत है? तो जो बारह का सही आंसर है वो रहेगा ऑप्शन डी मम्मट रमणीय अर्थ का प्रतिपादक शब्द काव्य है। तो बारह का ऑप्शन डी। अगला देखते हैं तेरहवां, नाटककार नाटक की दृष्टि से कौन सा विकल्प सही है? तो जो तेरह का सही आंसर है वो रहेगा ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद अजात शत्रु कामना जन्मेजय का नागयज्ञ, ऑप्शन डी तेरह का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कोसी का घटवार में अकेलेपन अथवा संदेह की अभिव्यक्ति के लिए उपयोग किया गया है। तो सोलह का जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी स्मृति का। अगला क्वेश्चन देखते हैं सतारवा, भक्ति के उद्भव में किस मान्यता का उल्लेख हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथों में नहीं है? तो ऑप्शन इसमें रहेगा भक्ति वैदिक परंपरा का पुनर्स्थान है, भक्ति हिंदू जाति की हताशा से अजी है। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए सतारा का। अठारहवां क्वेश्चन, आदिकाल में लिखित सूफी प्रेमाख्यान है। तो इसका option A Mrigavati, option B Madhumalti, option C Anurag Bansuri और ऑप्शन डी चंदा ध्यान। तो अठारह का जो सही आंसर है वो रहेगा चंदा ध्यान, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन उन्नीस, निम्नलिखित में से किस कवि ने शेर आठ सताई आठ रचना नहीं की? तो उन्नीस का जो सही आंसर है वो रहेगा जोधराज। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी, श्री शारदा पत्रिका पर हिंदी में छायावाद श्रृंखला के निबंध लिखने वाले कवि हैं। तो जो बीस का सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी मुक्तधर पांडे। अगला क्वेश्चन देखते हैं इक्कीस, असाध्य वीणा कविता में अभिव्यक्ति है। तो इक्कीस का जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा अहाँ के बिलाइन की। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी टू, शिव शंभू के चिट्ठे में नहीं है। ऑप्शन बी संबोधन परक शैली। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं तेईस, शरद की जीवनी आवारा मसीहा का विभाजन तीन पर्वों में किया गया है, इन पर्वों में से किस भी पर्व का नाम नहीं है? तो इसके ऑप्शन ऑप्शन ए दिशा की खोज, ऑप्शन बी दिशाहार, ऑप्शन सी दिशांतर और ऑप्शन डी दिशांत। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन सी दिशांतर। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फोर, हिंदी कोश के अनुसार कौन सा कर्म सही है? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी दस्त द्रोह द्वंद द्विज। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से किस वर्ग की सभी कहानियां एक ही आकार की हैं? तो ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन सी रहेगा अपरिचित आदरा परमात्मा कुत्ता मलबे का मालिक। अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सेवन, संपूर्ण क्रांति का नारा था। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी लोहियावादियों का। ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन सी सही।
ट्वेंटी नाइन, उसने कहा था का केंद्रीय भाव है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए उदात्त प्रेम, सही आंसर। देखते हैं हम थर्टी वन, निम्नलिखित में से कौन सी रचना राम नरेश त्रिपाठी की नहीं है? तो इसमें जो ऑप्शन है वो है मिलन, पार्थक, रंग से भंग और स्वप्न। तो जो इसका सही आंसर है वो रहेगा ऑप्शन सी इकतीस का रंग में भंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी वन, भारतेंदु युग में किस विधा की रचनाएं नहीं मिलती हैं? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी कहानी। अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी एट, किस विधा में लिखने के लिए पात्रों घटनाओं में व्यक्तिगत संपर्क आवश्यक नहीं है? तो इसका ऑप्शन जो है वो सही रहेगा ऑप्शन ए रेखा चित्र। अगला क्वेश्चन देख फोर्टी फोर, आचार्य शुक्ल के हिंदी साहित्य का इतिहास से पूर्व प्रकाशित इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक हैं। तो इसका आंसर रहेगा पद्मलाल पुन्नालाल। अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी नाइन, उड़िया भाषा का विकास किस वर्ष से हुआ है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी मगध। तो फ्रेंड्स ये थे क्वेश्चन हिंदी के हाफ, और जो हाफ बचे हैं तो वो बाद में अपलोड कर देंगे वीडियो। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, वीडियो को लाइक करके जाइए, हम आपके साथ ऐसी वीडियो शेयर करते रहें। जय हिंद, जय भारत।